So hello guys welcome back to my channel. और यहाँ पे दोस्तों Realme 6 Pro, Realme 7, Realme Narzo 20 Pro और साथ में Realme X2 Pro device में दोस्तों Realme UI 2.0 based on Android 11 का जो Stable Update है वो दोस्तों स्टिल अभी तक ऑफिशियली देखने को नहीं मिला है, जो कि दोस्तों आपको ऑलरेडी पता है। और उसी कारण दोस्तों आप सभी यूजर्स का ना कॉमेंट पे कॉमेंट आ रहा था भाई इन सभी डिवाइसेस में like 6 Pro, Realme 7, Realme Narzo 20 Pro और X2 Pro device में UI 2.0 based on Android 11 stable update release date के रिगार्डिंग थोड़ा सा कुछ बताओ। और आज के इस वीडियो में दोस्तों हम लोग यही डिस्कस करेंगे इन सभी डिवाइसेस में UI 2.0 का जो Stable Update है वो एग्जैक्टली कब रिलीज होगा या फिर दोस्तों ऑफिशियली रोल आउट चालू होगा। तो आप लोग दोस्तों इस वीडियो को ना जरा सा भी बिल्कुल भी स्किप मत करना, वरना दोस्तों UI 2.0 Stable Update की जो एग्जैक्ट Release Date है वो आपसे मिस हो जाएगी। ओके, और यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले मैं आप सभी यूजर्स को बता दूं जो कि दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, Realme UI 2.0 based on Android 11 का जो ऑफिशियल रोड मैप है वो दोस्तों आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो, जहां पर भैया आप सभी यूजर्स को ना डायरेक्टली और सीधा सीधा नवंबर 2020 में नोटिस करना है, जहां पर भैया Realme Narzo 20 device में Realme UI 2.0 based on Android 11 का जो फर्स्ट बीटा अपडेट है या फिर दोस्तों जो फर्स्ट ट्रायल अपडेट है वो हमें ऑफिशियली देखने को मिला था। मतलब दोस्तों नवंबर 2020 के लास्ट वीक में इन Narzo 20 डिवाइस में UI 2.0 का जो फर्स्ट ट्रायल अपडेट है वो दोस्तों ऑलरेडी मिल चुका है, जिसके बाद दोस्तों Realme UI 2.0 की जो बीटा अपडेट्स है वो इन Narzo 20 डिवाइस में काफी सारी बैक टू बैक देखने को मिल चुकी है, जिसके अंदर दोस्तों अलग अलग टाइप का जो प्रॉब्लम है वो फाइनली सॉल्व हो चुका है। और बाद में दोस्तों लास्ट एंड फाइनल यानी कि दोस्तों अंत में ना मार्च 2021 में, ओके मार्च 2021 में Realme UI 2.0 का जो Stable Update है फॉर Realme Narzo 20 device के लिए वो दोस्तों ऑफिशियली देखने को मिल चुका है या फिर दोस्तों रिलीज हो चुका है। और I think दोस्तों फिफ्थ मार्च 2021 में Realme UI 2.0 का जो Stable Update है फॉर Realme Narzo 20 device के सभी यूजर्स के लिए ऑलरेडी दोस्तों रोलिंग आउट स्टार्ट हो चुका है। तो मतलब दोस्तों Narzo 20 डिवाइस में UI 2.0 का जो Stable Update है वो मिलने में ओके थ्री मंथ्स का जो टाइम है वो लगा है, दिसंबर, जनवरी और फरवरी, ठीक है ना, आप लोग खुद चेकआउट कर लो। तो कहने का मतलब दोस्तों बिल्कुल सिंपल है, जिस हिसाब से ना भैया जी Realme Narzo 20 डिवाइस में UI 2.0 का जो फर्स्ट ट्रायल अपडेट है वो मिला है, और जिस हिसाब से Narzo 20 डिवाइस में Realme UI 2.0 का जो Stable Update है वो मिला है, उसी के अकॉर्डिंग दोस्तों Realme के अदर स्मार्टफोन्स में भी UI 2.0 का जो Stable Update है वो देखने को मिलने वाला है। और अभी दोस्तों सीधा पॉइंट पे आते हैं, ठीक है ना, 6 Pro Realme 7 Narzo 20 Pro और X2 Pro में Realme UI 2.0 का जो Stable Update है वो ऑफिशियली कब मिलना चालू होगा। तो देखो दोस्तों बता दूं दिसंबर 2020 में ना 6 Pro 7 Narzo 20 Pro और X2 Pro में Realme UI 2.0 का जो फर्स्ट ट्रायल अपडेट है वो दोस्तों हमें ऑफिशियली ऑलरेडी देखने को मिल चुका है। और फिर दोस्तों बाद में ना जनवरी और फरवरी 2021 में UI 2.0 की जो बीटा अपडेट्स है ना वो बैक टू बैक काफी सारी देखने को मिल चुकी है। और रही बात दोस्तों मार्च 2021 यानी कि दोस्तों इस मंथ में ना मुझे लगता है इन सभी डिवाइसेस में UI 2.0 का जो अगेन एक बीटा अपडेट है वो हमें ऑफिशियली देखने को मिल सकता है, जहां पर भैया फिर से जो प्रॉब्लम और जो बग है वो सॉल्व हो जाएगा। तो कुछ इस टाइप का जो एक बीटा अपडेट है वो इन सभी डिवाइसेस में UI 2.0 का और फिर से इस मंथ में देखने को मिल सकता है। और फिर दोस्तों जाके लास्ट एंड फाइनल यानी कि अंत में ना इन सभी डिवाइसेस में UI 2.0 का जो Stable Update है और वो दोस्तों अप्रैल 2021 में ऑफिशियली मिलना चालू होगा। और एग्जैक्टली नेक्स्ट मंथ में ना इन सभी डिवाइसेस में UI 2.0 का जो Stable Update है वो कब मिल सकता है। तो देखो दोस्तों बता दूं नेक्स्ट मंथ में यानी कि अप्रैल 2021 के फर्स्ट वीक में इनमें से किसी भी दो डिवाइसेस में, ठीक है ना, किसी भी दो डिवाइसेस में UI 2.0 का जो Stable Update है वो मिल सकता है। और बचे हुए दोस्तों दो डिवाइसेस में नेक्स्ट मंथ यानी कि अप्रैल 2021 के लास्ट वीक में UI 2.0 का जो Stable Update है वो मिल सकता है। तो कुछ इस हिसाब से दोस्तों आप लोग जो एक्सपेक्टेड डेट है ना वो मान के चल सकते हो, जो कि दोस्तों एग्जैक्ट है। ओके, उम्मीद है दोस्तों आप लोग समझ चुके हो। और नीचे दोस्तों इनमें से आप कौन सा डिवाइस यूज करते हो वो जरूर बता देना। और फिलहाल दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आपको ये वाला वीडियो पसंद आया होगा। और जाते जाते दोस्तों एक लाइक जरूर कर देना, आपके लाइक से खूब ज्यादा मोटिवेशन मिल जाता है। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, आपको हमारे हर एक पोस्ट और हर एक वीडियो की जो नोटिफिकेशन है वो टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी। मिलता हूं दोस्तों आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good day, take care, always be a smile.